वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल Indian Kanoon in Hindi में। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि कोर्ट में 498A 377 में पति से पूछे जाने वाले कुछ प्रश्न। तो हमारा पहला प्रश्न है, आपकी शादी कब हुई? इसमें कंफर्म किया जाता है शादी की डेट को कि आपने केस में सही लिखी है या नहीं। शादी कहाँ पर हुई उसको भी कंफर्म करवाया जाएगा। शादी के बाद आप लड़की को कहाँ पर लेकर गए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि डीवी एक्ट के अंतर्गत शेयर हाउस होल्ड का जो चैप्टर है वो ये है कि अगर आप लड़की को अपने माता-पिता के घर में लेके गए थे और लड़की कुछ समय आपके माता-पिता के घर में निवास करती है तो भी उस लड़की का वो शेयर हाउस होल्ड होगा, क्योंकि आप खुद इस बात को स्वीकार कर रहे हैं कि आप शेयर हाउस होल्ड में रहे। आपकी पत्नी इस गवाही की कॉपी निकालकर डीवी केस में भी लगा सकती है, जिससे वो ये कहेगी कि ये मेरा शेयर हाउस होल्ड है। आपको सोच समझकर प्रश्न का जवाब देना है, भ्रमित नहीं होना है। हमारा अगला सवाल है, जिस तारीख से पत्नी घर से जाती है वो तारीख वकील के द्वारा पूछी जाती है। अगर आप तारीख में उलझ गए फिर गलत हो जाएगा। और समय क्या था, कितने मेंबर मौजूद थे, आपके साथ किस प्रकार की बहस हुई जब आपकी पत्नी घर छोड़कर गई, इन सारी चीज़ों में वकील आपको उलझाते हैं। अगर आपको कुछ पता नहीं है तो आप बोल दें कि मुझे इस बात का ध्यान नहीं है। अगर आप इस स्टेज में भ्रमित होते हो तब इसका प्रभाव आपकी जजमेंट में पड़ता है, तो सोच समझकर ही आप कोर्ट में जवाब दें। तो आई होप दोस्तों इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो ऐसे ही कानून से संबंधित जानकारियां पाने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।